गुड मॉर्निंग फ्रेंट वेलकूम टू टीचिंग गुरूप तो अब आज की टॉपिंग में बात करेंगे वेरिस प्रोग्रामिंग मैथट फोर दी मैनुपिलेटर आर्म रोबर्ट के उपर हम अलवड़ी वीडियो बना चुके है रोबर्ट की जो मैनुपिलेटर आर्म लगी होती है उसको कैसे प्रोग्राम कर सकते हैं सकते हैं दो Sixth container प्रोग्राम में लोग सकते हैं उसको मैनुपिलेटर आर्म करवाने kे लिए या फिर उसको मैनुपिलेटर पकड़के कर वे प्रोग पकड़के औरपॉन से पॉइंट अगो सेट करने है ठीक है दो तरीके से हम कर सकते हैं टीच पेंड़ बॉक्स के वज़े से पावर लीड हो गया और मैनुवल ठीक है तो पावर लीड थू प्रोग्रामिंग में क्या होता है इसमाल कैसे करते हैं कि इसमें क्या होता है इसमें क्या होता है इसमें टीच पेंड़ बॉक्स होता है उसके अंदर उसके जो पॉइंट्स होते है उसको रिकोर्ड करवाई टीच पेंड़ बॉक्स देखे कैसा होता है वह देख ली जेक वाड डाइग्राम में यह पीछे रोबिट है इसके रोबिट के एक्सिस है तीच पेंड़ बोक्स में क्या करेगा हम अगर हमने कोई भी समान को स्पोस्कोर यहां से समान उठाया इस तरफ हमने रखना है समान सिर्फ लिए करने तो यह इसमें जो इसका टी कर देना है समान को फिर छोड़ देना है तो वह सभी इसके help की वज़े से टीच पेंड़ बोक्स की वज़े से उसमें सारी पोइंट सेव हो जाएंगे उसके बाद सिर्फ लेका बटन दबाना है और सभी वह प्रफॉर्म अपना फंशनल सी करना शुरू कर देगा यह टीच आइंड बोक्स है णो कि ओम अब्ग्राम्रमुर्ज थो ठे क्ते पर किर उप आफ इन पौइम्स में होसेँग ज़्चे अबसा कर स्था देम है दना होके दोलिया चीजी को सई नहीं देहूंगना होते है एक ट्रप्रहें होईशन बाल चाहिए स्सेक्वेंश कर देट होएक इस तरफ रख दे यह position होगी left to right उसने स्माल रखना है यह position होगी sequence of point कर द्यान रखना है कि दूत्रह sequence of point को यहां से स्माल उठा है 1 point ज़ता है दो point लेट में 3 point नीचे गया 4 point यह sequence उल्ट नहीं कर देना कि अगर वह sequence of point का ध्यान नहीं रखेगा तो क्या पता वह पहले first to third point पे ले जाए third to fourth point पे ले जाए इसलिए इसको position और sequence point का ध्यान रखना पड़ेगा दो तिंग का ध्यान रखना पड़ेगा programmer को फॉर्फ पॉर्ट अपरेटर हैस तो हिमसेल्फ store all the point and in auto mode the manipulator arm will trace the recorded point automatically operator arm क्या operator जो उसको चला रहे इच पैनिट बॉक्स को उसको store करने पड़ेंगे सभी point store करके उसको आटम मोट पे लगा दिना है आटम मोट पे क्या करें कि manipulator arm अपने आप जो trace का उसने point trace किये तो उसको record हो जाएंगे और वो अपने आप अपना काम करना शुरू कर देगी यह तब पाप लीड तुर्फ प्रोग्रामिंग दूसरा देखिए मैनुलीड में ऐसे हमें मैनुलीड में क्या होगा कोई भी operator होगा उसको हाथ से पगड़के बताना पड़ेगा कि ऐसे ऐसे मूव करना उसके बाद मिस्ट सारे point है वो store हो जाएंगे देखिए यहां पे इसमें continuous path motion के लिए इसमाल कर सकते हैं वह प्रवाले मैंने बताया कि पॉइंट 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 पे यहां पे एक पॉइंट हो गया उसके बाद दूसरा पॉइंट तीसरा पॉइंट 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 चलेगा कंटिनूस नहीं चलेगा continuous में चलेगा कि पॉइंट नहीं रखना हमने कोई भी जो भी हमें काम करना नमें आर्म को उठाया यहां से यहां रख दिया सिर्फ कब बना दो सर्कल बना दो को शमर्जी बना दो इसमें इसमें इर्यागुलर मोशन होगा जुरूर निया कि पॉइंट तो पॉइंट जाना है कहीं पर भी इसकी आरम को लेकर जाओ वहाँ पर रख दो वह ऐसी मूव करना शुरू करतेगी बार बार सच चैस जी इन सप्रेपेंटिंग में को भी पॉइंट से नहीं होते हैं सिर्फ अइसी सट्परफ पाथ में जो मशीन होती है फिर जो भी मैनिपोलेटर आरम वह भूण करती है तो सप्रेपेंटिंग में इसका इस्तमाल किया जाते हैं मैनुवल लीड्ट्रू प्रोग्रामि करता है and manually move the arm through the required motion sequence जो भी इसको motion की sequence चाहिए जहां पर भी उसको move करवाने महां पर उसको move करवा देता है फिर उसके storing the points in the controller जो भी points होंगे वो सभी store store करवा देता है उसकी memory में और playback mode को चला के वो सभी points है वो दोबारा यह काम करता रहता है जैसे कि यहां पर इसको सिखा रहा है तो इसको कुछ भी मतलब यहां पर बता रहा है तो इसके points है वो सभी इसमें सेवे जाएंगे और फिर अपना यह काम ऐसी करना शुरू करतेगा तो यह था महराज का topic जिसमें आप देखा कि दो तरीके से हम programming करवा सकते हैं दो तरह के मेतड होती है manipulator arm के program करवाने के फारल लीड़ मेंवली वीडियो चलेगी तो वीडियो के लिए आप कमारी यूटीजिजन को सब्स्राइब कर लिजिए और प्लेइलिस्ट को चेक कर लीजिए कोई वीडियो उसमें अगर रहे गए तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं थैंक्यू